अगर आप Jammu and Kashmir यूटी से बिलोंग करते हो तो इस video में आपको दिखाएंगे कि आप Age certificate के लिए Online apply कैसे करोगे। तो इस video में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप Age certificate के लिए Online apply कैसे करोगे Jammu and Kashmir में। तो video में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video. आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा JK E-services। JK E-services search करने के बाद आपके सामने JK E-services का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, तो आपको ओपन कर देना है। JK E-services का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अपना लॉगिन आईडी, पासवर्ड, अगर आपने पहले से ही रजिस्ट्रेशन की है JK E-services के पोर्टल पे तो आपको यहाँ पे अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ से लॉगिन कर देना है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो JK E-services के पोर्टल पे तो आपको यहाँ पे रजिस्टर का एक ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पे क्लिक करना है। रजिस्टर न्यू सिटीजन्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है, तो आप यहाँ से अपने जो इंस्ट्रक्शन है वो रीड आउट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे नेम ऑफ एप्लीकेंट डालना है। उसके बाद आपको यहाँ से पेरेंटेज सेलेक्ट कर देनी है, फादर, हस्बैंड, गार्डियन जो भी होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे date of birth सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट कर देना है जेंडर। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना हाउस नेम या जो भी आपका रहने विलेज पड़ रहा है तो आपको वो यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस लाइन 2 फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा अपना डिस्ट्रिक्ट, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी तहसील सेलेक्ट करनी है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना विलेज नेम डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे पिन कोड फिल करना है और यहाँ पे आपको एक फोटो अपलोड करना है जिसका साइज 30 से लेके 50 केबी के बीच में रहेगा और आपका जो फोटो फॉर्मेट होगा वो जेपीजी या जेपीजी डॉट फॉर्मेट होगा। उसके बाद आपका अगर परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे यस कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालना है जो आपका मोबाइल नंबर होगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल नंबर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे एक लॉगिन आईडी डालनी होगी जिसमें आप अपना जो नेम है वो भी डाल सकते हो। यहाँ पे नेम डाल के आप यहाँ से चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करना होगा। अगर वो यूज़र नेम या लॉगिन आईडी आपको अवेलेबल होगा तो आपको दिखाएगा यूज़र नेम इज अवेलेबल। उसके बाद आपको यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन होगा, what is your mother maiden name, तो आपको यहाँ पे अपने मदर नेम फिल कर देना ताकि अगर आप फॉरगेट करोगे अपने पासवर्ड को तो आपको यहाँ पे आसानी रहेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है नीचे आके सबमिट का, तो आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। उसके बाद आपका यहाँ पे लॉगिन आईडी और जो पासवर्ड है वो शो हो जाएगा। यहाँ से आपको जो ये अपना पासवर्ड है वो कॉपी कर देना है। पासवर्ड कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी लॉगिन आईडी डालनी है जो आपने वहाँ पे क्रिएट किया था। उसके बाद आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया वो यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से रोल सिटीजन सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर उसके बाद आपको यहाँ पे चेंज पासवर्ड के लिए बोलेगा, तो आपको यहाँ पे अपना ओल्ड पासवर्ड डालना है जो आपने वहाँ से कॉपी किया था। उसके बाद आपको यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट करना है, जो भी आप यहाँ से पासवर्ड क्रिएट करोगे पहले आपको न्यू पासवर्ड डालना है, उसके बाद आपको कंफर्म न्यू पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा क्रेडेंशियल्स आर अपडेटेड सक्सेसफुली। उसके बाद आपको यहाँ पे ई सर्विसेज पे क्लिक करना है। ई सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है हेल्थ का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। हेल्थ वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पहली एक ऑप्शन आ रहा है एप्लीकेशन फॉर Age certificate, तो आपको इस पे क्लिक करना है। Age certificate वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका जो पेज है वो डिस्प्ले हो जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म का। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कास्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है जो भी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे हाइट सिलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको अपना एक आइडेंटिफिकेशन मार्क यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पर्पज ऑफ एप्लीकेशन सेलेक्ट कर देना है, सोशल वेलफेयर। उसके बाद आपको यहाँ पे एम्प्लॉय डिपार्टमेंट नेम और एम्प्लॉय डेजिग्नेशन यहाँ पे डालनी है। उसके बाद आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। तो ये थी मेरी।